पूरा दिन आपको कुछ ने कुछ खबरी मिले कोई शुपसंकेत मिले कोई इंफरमेशन मिले कोई ऐसा एक सजेशन किसी व्यक्ति विशेश के तरफ से मिले जो आपके लिए अपके लिए लेटर रॉन साबिध हो सकती है या आपके लिए पॉजिटिविटी और बढ़ सकती है उसको एक्सप्लोर करना आज के दिन आपका काम माना जा सकता है साथी साथ आज के दिन आपको प्रोफेशनली कुछ ना कुछ एक नई डिशा या कुछ अपने आपको अपग्रेड करने क के लिए कोई opportunity अफसर भी देखने को मिल सकता है कुल मिलाकर आज के दिन अगर आर्थिक स्थिरता की बात करें financial upliftment की बात करें या करियर किसी व्यक्ति विशेश की तरफ से आपको आज के दिन लापकारी कोई सूचना संकेत या कोई information ऐसी मिल सकती है जहां पर कोई छोटा मोटा legal aspect तो involved हो सकता है लेकिन लेटर ओन वो आपके लिए profitable venture हो सकता है कहले का मतलब यह है कि अगर आज के दिन आपको यासी deal करने जा रहे हैं जिसमें कोई legal दाव पेज है तो उसमें आप आगे बढ़ सकते हैं क्योंकि लंबे समय में वो आपको long term investment plan के तहत positive कोई situation create हो सकती है बात करते हैं मिथुन राशी वालों के लिए आज का दिन में थुन राशी वालों बिल्कुल ठीक रहेगा आज के दिन स्वास्रमंदी चिंताएं दूर होती हुई नजर आएंगी कारशेतर में स्थिर्ता या पुर्ण स्थिर्ता बन चुकी है बनी हुई है मन आपका शांत रहेगा नए योजनाओं पे काम कर सकते हैं आपने आपको पॉजिटिव रखिए आज के दिन आपके द्वारा लिया गया कोई भी निरने आपकी सिचुएशन को और पॉजिटिव करके जा सकता है इस्थानांतरण का अगर आप वेट कर रहे थे प्रिमाइसेज घर चेंज करना रेलोकेशन किसी एक स्थान से दूसरे स्थान पे जाने की परिस्थिती या अब आप सोच रहे थे तो वो परिस्थिती अब आपकी चेंज होती हुई नजर आएगी यानि कि उसमें कोई शु करिए आगे बढ़ते चलिए सब तरह से आपको पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी आज के दिन आप किसी नवीनतम प्रोजेक्ट की शुरुआत कर सकते हैं यह आपके स्वास से संबंदित भी रख सकता है आपके लाइफस्टाइल को भी इंप्रूफ करने के लिए प्ल बात करते हैं सिंग राशी वालों के लिए सिंग राशी वालों आज के दिन प्रॉपर्टी में निवेश करना लाबकारी सिद्ध हो सकता है लंबे समय से चल रहा कोई प्रॉपर्टी विवाद साजा हो सकता है लोग आपके काम की तारिफ करते हुए नजर आ सकते हैं साती स बात करते हैं तुला राशी वालों के लिए तुला राशी वालों आज की दिन की मैं बात करूँ तो आज का दिन आपके लिए समानता रहेगा कुछ खास उतार चड़ाओ देखने को नहीं मिलेगा परिस्तितियां जैसी चल रहे हैं चलाते रहे हैं कुछ खास नेगिटिव नकरात्मक सिचुएशन या सुचना आपको सुनने को भी नहीं मिलेगी और देखने को भी नहीं मिलेगी नीजी रिष्टों में कम्विनिकेशन को इन्टेक्क रखने की ज़रूरत है थोड़ी भोगांत मिसंडिस्टैंडिंग हो सकती है ये आपके partner के साइट भी और professionally भी आपको और प्रिस्चलीर कर करें right from the day one चलने की जरूरत है बात करते हैं विश्यक राशी वालों के लिए विश्यक राशी वालों आज के दिन की मैं बात करूँ तो आज का दिन आपके लिए positivity को embrace करना है आज का दिन आपके लिए नवीनतम विचारधाराओं को embrace करते हुए आगे बढ़ने का है उन सभी तथ्यों को अब आप विचार सकते हैं मन में ठान सकते हैं जहां पर आप लंबे समय से विचार तो करते हैं कि आपको ये काम करना है लेकिन किसी कारणवश चलते चलते वो काम रुक जाता है तो आज के दिन आत्म विश्वास में आत्म बल में थोड़ी सी वृद्धी करते हुए अपने आपको कंच्रोल में लेते हुए कोई ऐसा एक बड़ा निर्णय डिसीजन आप ले सकते हैं जो आपके और आपके परिवार के लिए लापकारी सिद्ध हो बात करते हैं धनुराशी वालों के लिए आपके लिए समानेता परिस्थिती रहेगी धनुराशी वालों कुछ खास होता चलाओ देखने को नहीं मिलेगा मन को शांत रखे पॉजिटिविटी को इंब्रेस करिए आज के दिन जितना आप अपने उपर टाइम बिताएंगे उतनी आप नवीन तम योजनाओं पर आगे बढ़ पाएंगे एग्जेक्यूशन बोड में आएंगे साथी साथ आज के दिन आपको अगर कोई परिवारिक स्थिर्ता बनाने की कोशिश कर रहे हैं और कोई ना कोई आपको उसमें गाप दिखता है तो वो भी अप पूर्टा आपके लिए कहीं न कहीं लापकारी सावित हो सकता है परिवार की तरह से आपको पूर्ण इस रबॉर्ट मिलेगा सेकेंड आपके बाद थोड़ा साप स्ट्रेस आउट हो सकते हैं या आपके ओपर काम का बोज हो सकता है इसलिए स्ट्राटेजिकली आज के दिन को शुरुआत करने की जरूरत है बात करते हैं मकर राशी वालों के लिए आपका दिन आज के दिन लापकारी साबित हो सकता है उसके बाद ही किसी agreement में आप enter हो साथी साथ पारिवारिक स्थिरता बनी रहेगी भाई बहन के साथ चोटी मोटी बहस हो सकती है लेकिन कुछ खास इसमें time waste करने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपको चोटी सी बाद चुप तो सकती है जरूरी नहीं है कि वो इतनी बड़ी हो तो साथी साथ आज के दिन लंबे समय में किसी project की उपर अगर आप काम करना चाहते है जो आपकी positivity से संबंद रखता हुआ है चाहे आपके lifestyle को improve करता हो चाहे आपके किसी resolutions को indicate करता हुआ जाता हो बुजर्गों के आशिरवाद से आज के दिन आपको नवीन तम परिस्तिति अपने लिए create कर सकते हैं जो लोग अपने आपको professionally और enabled बनाना चाहते हैं उनके लिए आज का दिन लाबकारी माना जा सकता है बात करते हैं मीन राशी बालों के लिए मीन राशी बालों आपके लिए परिस्तितियां भी अनकूल है मन आपका शांत है आप पूरे परिवार के साथ अपने आपको आगे बढ़ता हुआ देख सकते हैं आज के दिन कोई collective decision आप ऐसा ले सकते हैं आपके परिवार के लिए लापकारी सिद्ध हो साथी साथ आप सभी उन योजनाओं या परियोजनाओं पर कर सकते हैं जहां पर आपको लगता है कि चलते चलते कोई negativity आ रही है साथी साथ आज की अगर मैं बात करूँ तो आज के दिन नवीन तम योजनाओं जो आपके पास कारेशेतर में उननती के रूप में या कोई कारेशेतर में नए अवसरों के रूप में आ रही है उन पे आप आज के दिन काम कर सकते हैं बाकी समानेता परिस्तिती रहेगी कुछ खास उतार चलब चीजों में देखने को नहीं मिलेगा स्वास संबन्दी जिंताइं सेकंड हाफ के बाद आपकी खतम होती भी नजर आएंगी सेके साथ मुझे आग्या दीजे मैं कल फिर आजर हूंगी नमस्कार